भारतीय जनता पार्टी का जो नेचर और चरित्र है वो बिना संवाद से लोकतंत्र चलाने का है। आप देखो कि किसानों के तीन काले कानून लाए, सदन में चर्चा नहीं, संबंधित इफेक्टेड किसान वर्ग के किसी संगठनों से चर्चा नहीं, और अलग-अलग समय पे अलग-अलग परिस्थितियों में संसद में भी चर्चा से एक तरह से उसकी तिरस्कार था। ऐसे ही जब ये हिट एंड रन का कानून लाए तब संबंधित ट्रांसपोर्टर थे उनसे चर्चा नहीं की, संबंधित लोकसभा और राज्यसभा में विपक्ष के जो नेता थे उन्होंने मांग की कि ये जांच के लिए संसदीय समिति को भेज दी जाए, उसकी कोई भावना का एक तरह से कोई सम्मान नहीं किया गया। और सांसदों ने जब अलग-अलग बातों को लेकर संसद में अपनी बात उठाने की कोशिश की तो उनको संसद से बाहर फेंक दिया और विधेयक पास कर दिया। जब आप इस तरह के कानून लेके आते हैं तो जिन संबंधित पक्ष होता है, जो, जो इफेक्टेड पक्ष होता है, उसके व्यवस्था को भी आपको समझना पड़ता है। क्या जिस जिस देश में ये कानून है वहां के ड्राइवरों की, ट्रांसपोर्टरों की इनकम ऑफ सोर्स इतना है जितना वहां था? क्या परिस्थिति है कि वहां का जो लिविंग स्टैंडर्ड है ड्राइवरों का, क्या हमारा है क्या? आठ हजार रुपये में यहाँ ड्राइवर काम करता है, पंद्रह हजार रुपये तक यहाँ काम करता है, पच्चीस हजार रुपये अंतिम तनख्वाह होती है ड्राइवरों की, बहुत हो जाए। इस महंगाई के दौर में उसका काम नहीं चल सकता है। तो शासन एक पक्ष ही देखता है, दूसरा क्यों नहीं देखता है? कानून लाने से पहले संवाद होना चाहिए, वो भारतीय जनता पार्टी के चरित्र में नहीं है। फिर जब ये कानून आ रहा था, पता था कि इसका विरोध होगा, तो हमारी madhya pradesh की सरकार ने क्या किया? जो लोग परेशान हो रहे हैं, आज पूरा देश प्रदेश जाम है, आप जबलपुर में कैबिनेट कर रहे हो, आप पूरे प्रदेश में कैबिनेट करना चाहते हो, स्वागत है, पर पूरा प्रदेश जाम है, इसके लिए क्या कर रहे हो? इस पर कोई विचार, कोई, कोई बातचीत, कोई आपका, अ, ऐसी व्यवस्था जिससे कि इस क्राइसिस के पार्ट पे सरकार ने कोई विशेष व्यवस्थाएं की, कुछ नहीं। तो कुल मिला के सरकार पे साल का पहला दिन सोती रही, साल का पहला दिन रैली निकालती रही, मुख्यमंत्री हाथ हिला हिला के मुस्कुराते रहे और लोग सड़क पे जाम में प-, परेशान होते रहे। अभी आवश्यक वस्तुओं की धीरे-धीरे किल्लत बनने लगेगी। सरकार को फिर से इस पे संज्ञान में लेना चाहिए, केंद्र की सरकार से इसमें बातचीत करना चाहिए, प्रदेश में रोजमर्रा की जिंदगी प्रभावित न हो इसके लिए कदम उठाने चाहिए और मुख्यमंत्री ने खुद इसमें संज्ञान में लेना चाहिए, बजाय इस तरह की कि मैं जबलपुर में लूंगा कैबिनेट और पूरा प्रदेश परेशान, जाम।
ट्रांसपोर्टर संस्थाओं से कोई बातचीत ही नहीं। मैं मानता हूं ट्रांसपोर्ट कमिश्नर नहीं है, एपीएस ट्रांसपोर्ट नहीं है, एक तरह से सब काम चलाऊ व्यवस्था, ये अपने आप में अपरिपक्वता की निशानी है। तो सरकार ने इस पे ध्यान देना चाहिए, मुख्यमंत्री ने ध्यान देना चाहिए, लोगों को परेशानी न हो, ये कांग्रेस पार्टी सरकार से मांग करे।
कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी ने केंद्र और राज्य की भाजपा सरकार पर जमकर हमला बोला है। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी ने केंद्र सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि हिट एंड रन का कानून लाए तो ट्रांसपोर्टरों से चर्चा नहीं की। जब लोकसभा और राज्यसभा में विपक्ष के नेताओं ने जांच की मांग की तो उनकी भावना को सम्मान नहीं दिया। अलग अलग बातों को लेकर जब बात उठाने की कोशिश की तो उन्हें बाहर कर दिया। देश भर के truck driver hit and run मामले को लेकर केंद्र सरकार के नए कानून के प्रावधानों को लेकर सोमवार से हड़ताल पर है। इसकी वजह से कई राज्यों में पेट्रोल, डीजल, फल सब्जी जैसे बेहद जरूरी चीजों पर असर पड़ रहा है, जिसके चलते इन सभी के दाम भी बढ़ गए हैं। वहीं ड्राइवर्स की हड़ताल पर सियासत भी गर्मा गई है। वहीं जीतू पटवारी ने कहा कि बहुत से बहुत ड्राइवर 8 से 25 हजार रुपए तक कमा पाते हैं। पूरा देश प्रदेश जाम में है, इसके लिए मोहन यादव सरकार ने क्या किया? पूरे प्रदेश में आप कैबिनेट करना चाहते हैं, लेकिन जो जाम है उसके लिए क्या कर रहे हैं? ऐसी स्थिति के लिए कोई भी व्यवस्था नहीं की है। सरकार साल के पहले ही दिन सोती रही। madhya pradesh में काम चलाऊ व्यवस्था चल रही है। वहीं आगामी लोकसभा को देखते हुए जीतू पटवारी ने बताया कि प्रदेश प्रभारी जितेंद्र सिंह 8 तारीख को भोपाल आएंगे। कांग्रेस के प्रभारी पदाधिकारियों की लोकसभा की तैयारी और डोनेशन कार्यक्रम को लेकर चर्चा होगी। पार्टी संगठन को मजबूत करने के लिए हम काम करेंगे। वहीं 4 जनवरी को राष्ट्रीय स्तर की बैठक दिल्ली में होनी है, जिसमें सभी प्रदेश अध्यक्ष और नेता प्रतिपक्ष शामिल होंगे। उन्होंने कहा कि पार्टी संगठन को मजबूत करने के लिए हम काम करेंगे। पटवारी ने आगे कहा कि मोहन सरकार पूरे प्रदेश में कैबिनेट करना चाहती है, लेकिन जो जाम है उसके लिए क्या कर रहे हैं? ऐसी आपातकाल स्थिति के लिए कोई भी व्यवस्था नहीं की। सरकार साल के पहले दिन सोती रही। ऐसा लग रहा है madhya pradesh में काम चलाऊ व्यवस्था है। वहीं 6 जनवरी को कांग्रेस ने विधानसभा चुनाव हारे हुए प्रत्याशियों की बैठक बुलाई है। जीतू पटवारी ने कहा कि 50% वोट शेयर, संगठन को मजबूत करना और आइडियोलॉजी को घर घर ले जाने की दिशा में काम कर रहे हैं। मैं नहीं हम के सूत्र वाक्य के साथ आगे बढ़ेंगे। संवाद इसलिए बहुत जरूरी है। जीतू पटवारी ने कहा कि दिल्ली में लोकसभा चुनाव समेत राहुल गांधी की यात्रा को लेकर चर्चा होगी। पटवारी ने कहा कांग्रेस की नई टीम एमपी में जल्द सामने आएगी। भारत न्याय यात्रा को लेकर बोले जल्द ही फाइनल होगी और उसके बारे में जानकारी दी जाएगी। आज एक वर्ग आर्थिक संपन्न और एक वर्ग बहुत गरीब है। देश में आज सबसे बड़ी बेरोजगारी है। सामाजिक और राजनीतिक असमानता है।